Hello everyone, welcome back my YouTube channel. और आज मैं आपके लिए आलू की चिप्स की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बहुत मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी होता है, सबकी फेवरेट होती है। तो यहाँ आप जैसा कि देख रहे हैं कितने वाइट और कितने खिले खिले से चिप्स हमारे बनके रेडी हुए हैं। ये देखिए मैंने जैसे फ्राई किया एकदम खिले खिले से और वाइट एकदम आया है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग कैसे बनाएँगे इसे। उसके लिए यहाँ पे मैंने देखिए बड़े बड़े आलू ले लिए हैं और अभी मार्च अप्रैल में अच्छे अच्छे आलू आपको नए नए आलू मिल जाते हैं, तो नए आलू लेने की कोशिश करिएगा, अदरवाइज़ आप ले सकते कोई भी। बस यही है कि चिप्स बनाने के लिए आप बड़े आलू का साइज़ लीजिएगा, बड़े साइज़ का आलू। तो यहाँ पे मैंने इसको ले लिया है और हम इसको जो है धुल के इसका छिलका उतार के आपको दिखाते हैं। तो यहाँ मैंने ये देखिए छिलका उतार लिया है और यहाँ पे जो दिखा रही हूँ मैं, गड्ढे या कुछ भी ऐसे आलू में हो तो छील छीलने से ही हटा दीजिए उसको। ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे आलू छील लिए हैं अच्छे से। अब मैं यहाँ पे चिप्स कटर से मैं इसको स्लाइड कर लूँगी। ये देखिए यहाँ पे एक डिज़ाइन वाला है और ये प्लेन वाला है। तो मुझे ज़्यादातर से जो है डिज़ाइन वाला ही पसंद है, तो मैं यहाँ पे डिज़ाइन वाला बना के दिखा रही हूँ आपको। आपको जो भी पसंद हो आप उस तरीके से बना सकते हैं और बड़ी आराम से ही पानी में ही आप जो है इसको स्लाइड्स कीजिएगा, क्योंकि ये काले पड़ जाते हैं। इसलिए ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे इसका चिप्स बना रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जो है ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक्स एक कर दीजिएगा और जिनको भी ज़रूरत है उनको शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पे ऐसे ही रेसिपी आपको मिलेंगे। यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे आ, सभी चिप्स बना लिए हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसकी थिकनेस और और इसकी साइज़ मैंने रखी हुई है। आ, बहुत लोग बहुत पतला रखते हैं और बहुत लोग थोड़ा सा थिक रखते हैं, तो आपको जैसा भी चाहिए उस तरीके से आप चिप्स काट सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला मैंने इस तरीके से चिप्स काटा है। अब हम लोग इसको दो तीन पानी, तीन चार बार पानी से धुल लेंगे, इसलिए क्योंकि इसका जो सारा स्टार्च है ना वो बाहर आ जाए और जितना ही अच्छे से आप धुलोगे ना उतना ही आपका चिप्स वाइट वाइट और खिला खिला बनेगा। ये देखिए यहाँ पे मैं आपको धुल तीन चार बार धुलने के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, पानी देख सकते हैं कि एकदम वाइट है, बिल्कुल एकदम क्लीन है पानी, वाइट बिल्कुल स्टार्च सारा निकल गया। मैंने चार बार इसको धुला हुआ है। धुलने के बाद फ्रेंड इसको हम लोग अब उबालेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पानी गर्म उबाल आने के लिए रख दिया है। ये देखिए उबलने लगा है। अब हम लोग इसको नमक ऐड करेंगे। अगर आप फास्ट वाला चिप्स बना रहे हो, व्रत में खाने वाला, तो उसमें नमक ऐड ना करें, अदरवाइज जो है वो आप सेंधा नमक भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऐसे नॉर्मली बनाया है और सारे चिप्स को डाल दिया है। ये देखिए मैंने सारे चिप्स कटे हुए चिप्स को डाल दिया हुआ है। अब हम लोग एक बॉयल आने तक इसको बॉयल करेंगे और ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है हमें फ्रेंड्स, बस एक बॉयल आने तक।
उसके बाद जो हम लोग इसको तुरंत निकाल लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा चिप्स जो है, देखने का तरीका यही है कि आपका ये चिप्स ट्रांसपेरेंट हो गया है और ये एक बॉयल आ भी गया है। देखने में आपको एकदम फ़र्क नज़र आ जाएगा। और जैसे ही एक बॉयल आए और ट्रांसपेरेंट हो जाए वो तो तुरंत आप उसको निकाल दीजिए। अगर आ, पानी में ही छोड़ के रखेंगे तो आपका जो चिप्स है ना वो ओवर कुक हो जाएगा क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा गर्म होता है और वो अपने आप ही रखेंगे तो अपने आप ही पक जाएगा। तो ये देखिए मैंने धूप में सुखाने के बाद कुछ इस तरीके से मेरा चिप्स बन के तैयार हुआ है। आ, ये देख सकते हैं आप कि कैसा कितना वाइट और कितना अच्छा चिप्स हमारा बन के रेडी हो गया है। अब हम लोग इसको जो है आप यहाँ पे ये देखिए मैंने कुछ छत से ला के रखा हुआ है अलग से भी। और यहाँ पे हम लोग सब फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने तेल को गर्म कर लिया है। तेल इतना गर्म होना चाहिए कि आपके चिप्स डालते ही तुरंत अच्छे से फ्राई हो जाए और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं रखना है क्योंकि आपके चिप्स जल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा फ्राई होके निकल के आ रहा है हमारा चिप्स। और आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना कमेंट्स करके। ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे चिप्स बन के तैयार हुए हैं। आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके भी आ, इसकी थिकनेस देखिए, इसका साइज़ देखिए और बहुत ही क्रिस्पी बन के ये रेडी हुआ है हमारा जो है चिप्स। आप चाहे तो इसमें बहुत सारे फ्लेवर्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, जो भी आपको फ्लेवर पसंद है। यहाँ मैं अभी फ़िलहाल स्पाइस ऐड कर रही हूँ सिर्फ काला नमक और लाल मिर्च पाउडर, because हमें अभी यही खाना पसंद करती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है और आपको कैसा ये वीडियो लगा ज़रूर बताना कमेंट्स करके। और आपको ऐसी ही रेसिपी अगर देखनी हो नए नए और यूनिक यूनिक तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। अभी के लिए बाय।